कोविड की इन्फेक्शंस के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, पर अभी भी डॉक्टर्स इसके अर्ली डायग्नोसिस पे और इसके ट्रीटमेंट को जल्दी से जल्दी शुरू करने पे ज़्यादा जोर दे रहे हैं, जिससे कि इस केसेस के हॉस्पिटलाइजेशन के चांसेस कम से कम हो। पर आजकल फॉल्स नेगेटिव रिजल्ट्स आने के कारण या फिर केसेस में अचानक से ज़्यादा सिम्टम्स आने के कारण इनकी हॉस्पिटलाइजेशन के रेट्स भी उतनी तेज़ी से ही बढ़ रहे हैं। इन पेशेंट्स में हल्के से हल्के लक्षणों को नोट करने की और उनको समय रहते ट्रीटमेंट देने की जिम्मेवारी एक डॉक्टर की होती है, परंतु उस पेशेंट को भी माइन्यूटली उन सिम्टम्स को ऑब्जर्व करना चाहिए और ताकि उनको समय रहते हम ट्रीटमेंट दे सकें। इसलिए आज हम उन सभी सिम्टम्स के बारे में बात करेंगे जिनका ध्यान रखकर हम हॉस्पिटलाइजेशन से बच सकते हैं और किन कारणों से ये इतनी जल्दी केसेस सीरियस हो रहे हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे आप प्लीज़ इसको क्लिक कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। अगर आपको ये वीडियो देखने में अच्छी लगी तो आप इसको ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो आज हम उन गलतियों के बारे में बात करेंगे जिनको करने के बाद हम माइल्ड सिम्टम्स को सीवियर सिम्टम्स में कन्वर्ट करवा देते हैं। तो सबसे पहला जो जो हम गलती करते हैं, जो पेशेंट गलती करता है, वो है लैक ऑफ अवेयरनेस। कई बार हम जो कोविड के शुरुआती लक्षण हैं उसको हम जनरल फ्लू या फिर उसको एलर्जिक के सिम्टम्स मानकर उसका इलाज करते रहते हैं, पर बाद में ये सिम्टम्स ज़्यादा बढ़ जाते हैं और जिसके कारण हम इसका ट्रीटमेंट सही टाइम पे शुरू नहीं कर पाते। तो अगर किसी बीमारी का इलाज समय रहते शुरू कर दिया जाए, उसको टाइमली डायग्नोज कर लिया जाए, तो फिर हम अपनी जान तो बचाते ही हैं, पर साथ-साथ में अपने साथ में और लोगों को इन्फेक्ट नहीं करते। आपकी फैमिली मेम्बर्स की सेफ्टी भी इसी में ही है कि आप अपने हल्के से भी सिम्टम जैसे कि फ्लू या फिर गले की खराश और हल्का सा बुखार या तेज़ बुखार, इसको आप सीरियस लें और तुरंत अपनी जांच करवाएं, जिससे कि समय रहते आपका डायग्नोसिस हो। और इसका एक फ़ायदा और भी है कि आप अन्य लोगों को भी इन्फेक्ट नहीं करोगे, आप अपने ऑफिस के कोलीग्स या फिर अपने फैमिली मेम्बर्स भी आपसे सेफ रहेंगे। दूसरा सबसे बड़ी गलती जो हम करते हैं वो है स्टीरॉइड्स थेरेपी को जल्दी स्टार्ट कर देना। दोस्तों, स्टीरॉइड्स एक ऐसी मेडिसिन है जो एक लाइफ सेविंग ड्रग है, पर इसको बिना अपने डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के या फिर अपनी मर्जी से लेने के कारण ये हमारी बॉडी में साइड इफ़ेक्ट्स भी प्रोड्यूस करता है। उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है म्यूकोरमाइकोसिस के केसेस का अचानक से बढ़ना, क्योंकि ये सिर्फ स्टीरॉइड्स की ओवरडोज के कारण या फिर हमारी बॉडी की डिफेंस मैकेनिज्म के कमज़ोर होने के कारण ही हमें इन्फेक्ट किया गया है। इसीलिए स्टीरॉइड्स की थेरेपी को हमें सिर्फ अपने फिजिशियन की कंसल्ट से और उस उनके सुझाव से ही यूज़ करना चाहिए और इसका ओवर यूज़ करने से भी हमें बचना चाहिए, क्योंकि जितना स्टीरॉयड का हम यूज़ करते हैं वो आपकी बॉडी की ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है, जिसके कारण आपकी बॉडी में infection होने का खतरा उतना ही बढ़ जाता है। तो तीसरा सबसे बड़ा जो गलती हम करते हैं वो है कि किसी भी एक्सपर्ट फिजिशियन से सलाह ना लेना। जब भी हम शुरुआती लक्षणों को फील करते हैं, जब भी हम उन चीज़ों को फेस करते हैं, तो हम ज़्यादातर अपने आस पड़ोस या फिर अपने दोस्तों से इसके बारे में राय लेते हैं और उसकी दवाइयाँ शुरू कर देते हैं। पर जो अभी तक की रिसर्च सामने आई है, अगर आप डे वन से किसी स्पेशलाइज्ड कोविड डॉक्टर से आप उनकी Treatment का सलाह लेते हैं तो फिर आपकी जो प्रोग्नोसिस है, जो आपकी फ्यूचर आउटकम डिजीज़ की है, वो ज़्यादा अच्छी होगी, आपके hospitalization के चांसेस उतने ही ज़्यादा कम होंगे। इसीलिए जब भी आप ऐसे किन्हीं लक्षणों को फेस करें तो उसको सिंपल एलर्जी या फिर सिंपल वायरल बुखार ना मानकर किसी भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाएं और उनसे सलाह लें और वो आपको कम्प्लीटली गाइड करेंगे कि कौन-कौन सी इन्वेस्टिगेशंस और कौन-कौन से टेस्ट करवाने हैं। और इसके साथ ही मैं आपके साथ आपको ये बताना चाहता हूँ, कुछ लोग सेल्फ ही कुछ सीटी स्कैन या फिर एक्सरेज करवाने लगते हैं, पर दोस्तों आपको क्या पता है कि जब एक्सरेज या सीटी स्कैन की जो चेंजेस हैं वो फर्स्ट वीक में ना आकर आफ्टर सेवन डेज infection के स्टार्ट होने के बाद आती हैं। इसीलिए कुछ लोग पहले स्कैन तो करवा लेते हैं पर उसमें कुछ नहीं आ, कुछ में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आती, तो वो निश्चिंत होकर बैठ जाते हैं। पर जब प्रॉब्लम बढ़ जाती है तो वो उनको अचानक से hospitalization करना पड़ता है। चौथा सबसे बड़ा मेन कारण है टेस्ट का ना करवाना। दोस्तों लोगों में कुछ स्टिग्मा बना हुआ है कि जो कोविड के टेस्ट हैं वो फॉल्स हो रहे हैं, गलत हो रहे हैं, तो उनको नहीं करवाना चाहिए। दोस्तों आजकल मार्केट में बहुत सारे टेस्ट अवेलेबल हैं, उनमें से रैपिड एंटीजन टेस्ट जो कि बहुत ही यूज़फुल है इनिशियल स्टेजेस में, और उसके बाद अगर बात करें तो आरटीपीसीआर है जो कि बहुत ही ज़्यादा कन्फर्मेटिव है। हालांकि ये सभी केसेस में एक्यूरेट रिजल्ट्स नहीं देता, पर फिर भी इसकी रिलायबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। इसीलिए जब भी आपको इनिशियल सिम्टम्स फेस हों तो आप जल्दी से जल्दी अपने कोविड टेस्ट को करवाएं।
पांचवी सबसे बड़ी गलती जो हम आ, देखते हैं कि लोग अपने वाइटल्स का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते। जैसे कि अभी बहुत सारे केसेस आपके आसपास बढ़े हुए हैं तो गवर्नमेंट्स की गाइडलाइंस भी हैं कि जो माइल्ड केसेस हैं उनको होम आइसोलेट कर दिया जाए। पर आपको क्या पता है कि होम आइसोलेशन करने पर भी हमें रिस्क कम नहीं होता, हमें अपने वाइटल्स का पूरा ध्यान रखना पड़ता है। उसमें हमारी सैचुरेशन, ऑक्सीजन सैचुरेशन, SpO2 और हमारा टेम्परेचर, ये सब बातें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं जिनको हमें कंट्रोल में रखना होता है। SpO2 के बारे में, आपकी ब्लड ऑक्सीजन के बारे में मैंने आपको कम्प्लीटली एक लास्ट वीडियो में बता दिया था। अगर आप चाहते हैं तो वहाँ पे वीडियो पे जाके उसकी डिटेल जान सकते हैं। और सैचुरेशन को आप अच्छे से मॉनिटर करोगे और अगर आपका फीवर का स्टेटस कैसा है, बॉडी में अगर बार बार फीवर आ रहा है तो इसका मतलब है infection ज़्यादा बढ़ रही है। ये कुछ दो तीन चीज़ें हैं जिसको आप, और आपको ब्रेथलेसनेस तो नहीं हो रही, अगर आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो ये इनिशियल सिम्टम्स होते हैं कि आपकी प्रॉब्लम बढ़ रही है, आपको तुरंत अपने हॉस्पिटलाइजेशन या फिर अपने कंसल्टिंग डॉक्टर के साथ सलाह करनी चाहिए इसके बारे में। तो इसीलिए ये सब वाइटल्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं किसी भी माइल्ड केस के लिए जिन्होंने होम आइसोलेशन ली हुई है। तो दोस्तों ये वो गलतियां थी जिनको आप करने के बाद अपने माइल्ड सिम्टम्स को सीवियर सिम्टम्स में बदल देते हैं और आपको हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है। इसीलिए इन सब पेशेंट्स जो कि होम आइसोलेटेड हैं उनको इन सभी गलतियों को ध्यान में रखना चाहिए और ताकि वो गलतियां ना करें और वो हेल्दी हों, जल्दी रिकवरी हो। तो आशा करते हैं आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।